हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर के सभी सब्जेक्ट्स के हिंदी व इंग्लिश में नोट्स लिखित में चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक वेबसाइट पर जाना होगा। इसके लिए आपको गूगल में सर्च करना होगा प्लांट ब्रीडिंग 2010, जिसमें कोई भी स्पेस आपको नहीं रखना है। तो हम लोग सर्च करते हैं प्लांट ब्रीडिंग 2010 और उसके बाद आपको एंटर दबाना है। जैसे ही आप एंटर पर क्लिक करते हो तो आपको सबसे ऊपर की तरफ एक लिंक दिखाई देगा साइंस एंड एग्रीकल्चर बॉटनी के नाम से। ठीक है, ये वेबसाइट कौन सी है? Plant breeding two thousand ten dot blogspot dot com. तो इस लिंक को आपको ओपन करना है, तो हम लोग इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप लिंक के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको एक साइंस एंड एग्रीकल्चर बॉटनी के नाम से वेबसाइट ओपन हुई दिखाई देगी। इसमें आपको लेफ्ट कॉर्नर पर साइड बार पर क्लिक करना है और जैसे ही साइड बार पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर अलग-अलग सब्जेक्ट्स के जो लिंक्स हैं वो मिल जाएंगे और इसके साथ-साथ जो ओल्ड पेपर्स के लिंक्स हैं वो भी आपको यहाँ पर आसानी से मिल जाएंगे, जिनके ऊपर क्लिक करके आप नोट्स तक पहुँच सकते हो। जो सब्जेक्ट्स यहाँ पर मेंशन नहीं हैं वो आने वाले टाइम में यहाँ पर ऐड कर दिए जाएंगे। Seed Technology का नेक्स्ट लेक्चर है foundation and certified seed production of important fodder crops, महत्वपूर्ण चारा फसलों का आधार व प्रमाणीकृत बीज उत्पादन। तो चारा फसलें या फोडर क्रॉप्स कौन-कौन सी हैं जिनका उपयोग हम लोग पशुओं को चारे के रूप में या हम कैटल्स के लिए फोडर के रूप में यूज़ करते हैं। तो तीन ऐसी क्रॉप्स हैं जिनके नाम आपको ध्यान में रखने हैं, बरसीम, लूसर्न और जई, जिसको ऑट्स भी कहा जाता है इंग्लिश में। तो इन तीनों का जो foundation and certified seed production है वो किस तरह से किया जाता है वो हम लोग करेंगे। तो इसको स्टार्ट करते हैं अपने आधार व प्रमाणीकृत बीज उत्पादन, foundation and certified seed production. तो लेक्चर नंबर फोर जो हमने किया था Seed Technology का, उसमें हमने आधार व प्रमाणीकृत बीज उत्पादन की सामान्य विधि प्रदर्शित की थी। ठीक है, जो जनरल प्रोसेस है foundation and certified seed production का, वो वहां पे हमने शो किया था।
तो सभी चारा फसलों में जितनी भी Fodder Crops हैं, तो तीन Fodder Crops के नाम मैंने आपको बताए हैं, बरसीम, ल्यूसर्न और ऑट्स यानी जई। इन तीनों चारा फसलों के लिए जितने भी स्टेप्स होते हैं या चरण होते हैं foundation and Certified Seed Production में, वो समान रहते हैं। किसके समान रहते हैं? Lecture नंबर फोर के अंदर जो हमने स्टेप्स या चरण शो किए थे उसके समान रहते हैं। लेकिन कुछ चरण या स्टेप्स ऐसे हैं जो चेंज होते हैं या परिवर्तित होते हैं, और इन्हीं स्टेप्स को या चरणों को हम लोग इस लेक्चर के अंदर शो कर रहे हैं या प्रदर्शित कर रहे हैं। सबसे पहला है आइसोलेशन डिस्टेंस या पृथक्करण दूरी। तो परपरागण का प्रतिशत जो है वो निर्धारित करता है पृथक्करण दूरी को। क्रॉस पॉलिनेशन कितने परसेंट है इस आधार पर पृथक्करण दूरी जो है वो रखी जाती है, और इसी आधार पर चारा फसलों में या Fodder Crops के अंदर जो आइसोलेशन डिस्टेंस है वो चेंज हो सकती है या परिवर्तित हो सकती है। तो इस टेबल के अंदर या सारणी के अंदर एक तरफ फसल दे रखी है, फिर उसके बाद परागण किस टाइप का है, और फिर पृथक्करण दूरी यानी आइसोलेशन डिस्टेंस। एफ एस का मतलब Foundation Seed Production के लिए है और सी एस का मतलब Certified Seed Production के लिए है। बरसीम की बात करें तो ये एक क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है या परपरागित फसल है, इसलिए इसमें Foundation Seed Production के लिए 400 मीटर 400 मीटर की डिस्टेंस रखी जाती है और Certified Seed Production के लिए 100 मीटर की आइसोलेशन डिस्टेंस रखी जाती है। लूसर्न की बात करें तो ये भी एक क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है या परपरागित फसल है, इसमें भी आइसोलेशन डिस्टेंस जो है Foundation Seed Production के लिए 400 मीटर और Certified Seed Production के लिए 100 मीटर रखी जाती है। जई या ऑट्स की बात करें तो ये सेल्फ पॉलिनेटेड या स्वपरागित फसल है, इसीलिए इसमें isolation distance Foundation Seed Production and Certified Seed Production इन दोनों के लिए ही तीन-तीन मीटर आइसोलेशन डिस्टेंस रखी जाती है। अब इसमें खास बात आती है कि जो जई की क्रॉप होती है या ऑट्स की जो फसल है उसमें लूज स्मट रोग जो है उसका बहुत ज़्यादा खतरा रहता है। तो इससे अगर हम बचाव करना चाहते हैं या प्रोटेक्शन करना चाहते हैं तो हम लोग आइसोलेशन डिस्टेंस या पृथक्करण दूरी को बढ़ा लेते हैं। कितना कर देते हैं भाई? डेढ़ सौ मीटर यानी 150 मीटर आइसोलेशन डिस्टेंस रखी जाती है। उसके बाद दूसरा आता है बुआई या सोइंग। तो चारा फसलें या Fodder Crops जो हैं उनमें सोइंग का जो टाइम है या बुआई का जो समय है और सीड रेट प्रति हेक्टेयर या बीज दर जो होती है पर हेक्टेयर, वो फसल के प्रकार के अनुसार यानी किस टाइप की क्रॉप है उसके अनुसार ये चेंज होती रहती है, यानी खरीफ क्रॉप है या फिर रबी क्रॉप है, इसके अकॉर्डिंग ये चेंज होती रहती है। तो ये हम लोग देखते हैं अभी बरसीम, ल्यूसर्न एंड ऑट्स, ये तीनों की तीनों ही क्या हैं अभी रबी क्रॉप्स हैं, ठीक है। और रबी क्रॉप्स होने की वजह से इनकी जो बुआई है उनका समय लगभग एक समान ही होता है। तो बुआई का समय या सोइंग टाइम क्या है अभी? अक्टूबर नवंबर, तीनों फसलों के अंदर अक्टूबर नवंबर में ही सोइंग या बुआई जो है वो की जाती है।
बीज दर की बात करें तो बरसीम और ल्यूसर्न में बीज दर समान रहती है। कितनी रहती है? 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। तो एक हेक्टेयर में 30 किलोग्राम बीज जो है वो डाला जाता है। जबकि जई या ऑट्स की बात करें तो इसमें बीज दर परिवर्तित हो जाती है, बढ़ जाती है। कितनी हो जाती है? 80 से 100 kilogram per hectare, 80 to 100 KG per hectare जो है वो बीज दर इसमें रखी जाती है। तीसरा, उर्वरक या फर्टिलाइजर्स की हम लोग बात करें तो डिफरेंट जो Fodder Crops होती हैं या विभिन्न जो चारा फसलें हैं उनमें विभिन्न जो उर्वरक हैं या डिफरेंट टाइप्स के जो फर्टिलाइजर्स हम लोग यूज़ करते हैं उनकी अलग-अलग जो क्वांटिटीज़ हैं या अलग-अलग जो मात्राएँ हैं या डोजेज हैं वो आवश्यक होती हैं अलग-अलग फसलों के लिए। तो इसमें टेबल के अंदर दे रखी हैं अभी नाइट्रोजन और फास्फोरस की ही हम लोग बात करेंगे। पोटाश जो है उसकी ज़रूरत इन फसलों को नहीं पड़ती है। तो नाइट्रोजन और फास्फोरस की रिक्वायरमेंट जो है कितनी रहती है, तो बरसीम और ल्यूसर्न में ये सेम रहती है। नाइट्रोजन दोनों ही फसलों को 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर चाहिए और फास्फोरस जो है ये दोनों ही फसलों को 50 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर चाहिए। जई या ऑट्स के लिए ये रिक्वायरमेंट चेंज हो जाती है। नाइट्रोजन कितनी चाहिए? 80 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, जबकि फास्फोरस कितनी चाहिए? 30 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। अब खास बात यहाँ पे आती है कि नाइट्रोजन जो है उसकी आधी मात्रा और फास्फोरस की संपूर्ण मात्रा, मात्रा जो है वो बुआई के समय यानी कि सोइंग के टाइम पर खेत में डाल दी जाती है। ठीक है, तो फास्फोरस जो है वो हम लोग सिर्फ एक ही बार देते हैं। कब देते हैं? बुआई के समय यानी सोइंग के टाइम पर, जबकि नाइट्रोजन दो बार दी जाती है। नाइट्रोजन की आधी मात्रा तो हमने कब दे दी? बुआई के समय यानी सोइंग के टाइम पर, और नाइट्रोजन की जो शेष बची हुई आधी मात्रा है वो पहली कटाई के तुरंत बाद फसल को दी जाती है, यानी आफ्टर the first harvesting. पहली जब कटाई करते हैं तो उसके तुरंत बाद ही डाल दी जाती है फसल के अंदर। ठीक है, तो ये फर्टिलाइजर्स की रिक्वायरमेंट है अभी। उसके बाद फोर्थ हम लोग करेंगे सिंचाई या इरिगेशन। अब जो डिफरेंट Fodder Crops हैं या, अ, विभिन्न जो चारा फसलें हैं उनमें इरिगेशन या सिंचाई की आवश्यकता परिवर्तित हो सकती है, लेकिन यहाँ पर परिवर्तित नहीं हो रही है। तो इस टेबल के अंदर आप देख रहे हो बरसीम, लूसर्न और ऑट्स, इन तीनों ही फसलों को बहुत सारी या मैनी या अनेक सिंचाइयों की आवश्यकता होती है। कब करते हैं सिंचाई? पहले तो, अ, जब हम सोइंग करते हैं, ठीक है, अ, सोइंग से पहले, उम, जब प्रिपेयर करते हैं फील्ड को उस टाइम पे की जाती है। सोइंग के बाद फिर जब सीडलिंग स्टेज आ जाती है उस टाइम पे की जाती है। उसके बाद फिर कई सिंचाइयाँ करनी पड़ती हैं और प्रत्येक कटाई के पश्चात यानी जब हर एक हार्वेस्टिंग की जाती है, कटाई की जाती है, उसके बाद जो है वो सिंचाई फसल को दे दी जाती है। तो तीनों फसलों में ऐसा ही है, तो बहुत सारी सिंचाइयाँ हमें करनी पड़ती हैं क्योंकि इनमें हमें वेजिटेटिव पार्ट्स यानी कि जो कायिक भाग है वही हमारा यूजेबल पार्ट होता है, क्योंकि फोडर की तरह या चारे की तरह इसको यूज़ करना है। तो फसलों के लिए जो हरा चारा है वो हमें इन फसलों से प्राप्त होता है।
उसके बाद पांचवा आता है पादप सुरक्षा या प्लांट प्रोटेक्शन। तो इसको तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइड किया जाता है या तीन भागों में इसको हम लोग विभाजित करते हैं। सबसे पहला है खरपतवार नियंत्रण या इसको वीड कंट्रोल भी कहा जाता है। दूसरा हम लोग करेंगे रोग नियंत्रण या डिजीज कंट्रोल, और तीसरा हम लोग करेंगे कीट नियंत्रण या इंसेक्ट कंट्रोल। तो इनको एक एक करके हम लोग डिस्कस करते हैं अभी। सबसे पहले खरपतवार नियंत्रण या वीड कंट्रोल की अपने बात करें तो चारा फसलों के अंदर यानी बरसीम, लूसर्न और ऑट्स के अंदर हम लोग वीडीसाइड या खरपतवार नाशी का उपयोग नहीं करते हैं, बल्कि हम लोग मैनुअली या हाथ के द्वारा ही जो खरपतवारें हैं उनको निकाला जाता है। तो बरसीम और लूसर्न की बात करें तो उसमें हाथ से उखाड़ना या हैंड पुलिंग करते हैं हम लोग। जो भी खरपतवार हमें दिखाई देती है खेत के अंदर या फील्ड के अंदर, उसको पहचान कर और हाथ से उसको उखाड़ कर और खेत से बाहर निकाल दिया जाता है। जबकि ऑट्स की बात करें तो इसमें समय समय पर हमें होइंग एंड वीडिंग्स करनी पड़ती है, यानी निराई गुड़ाई जो है वो समय समय पर करनी पड़ती है। तो हमें वीडीसाइड या खरपतवार नाशी के उपयोग की जरूरत यहाँ पे नहीं पड़ती है। उसके बाद रोग नियंत्रण या डिजीज कंट्रोल की बात करें तो चारा फसलों के अंदर ज़्यादा रोग फैलते नहीं हैं। बरसीम और लूसर्न की बात करें तो इसमें कोई भी रोग जो है वो हमें देखने को नहीं मिलता है, तो इसलिए इनके नियंत्रण की आवश्यकता नहीं पड़ती है। ऑट्स की बात करें या जई की, तो इसके अंदर एक, एक रोग जो है वो सबसे ज़्यादा फैलता है और उसको बोलते हैं लूज स्मट। ठीक है, तो लूज स्मट का हम नियंत्रण करना चाहते हैं तो हमें एग्रोसन जीएन का स्प्रे जो है वो करना पड़ता है फसल के ऊपर। तो ये रोग नियंत्रण या डिजीज कंट्रोल है अभी। उसके बाद लास्ट में हम लोग करेंगे कीट नियंत्रण या इसको इंसेक्ट कंट्रोल भी बोल देते हैं। तो बहुत सारे इंसेक्ट्स हैं जो कि डैमेज करते हैं चारा फसलों को। बरसीम और ल्यूसर्न में सेम कंडीशन रहती है। इन दोनों फसलों में सेमी लूपर, थ्रिप्स, एफिड्स और कैटरपिलर, इन चार प्रकार के इंसेक्ट पेस्ट्स का या कीट पीड़कों का अटैक जो है या संक्रमण जो है वो होता है। इनके नियंत्रण के लिए हम लोग क्या करेंगे भी, मेलाथियोन का जो स्प्रे है वो किया जाता है। ठीक है, जई या ऑट्स की बात करें तो इसमें टर्माइट्स यानी दीमक की समस्या सबसे ज़्यादा रहती है। ठीक है, तो दीमक के कंट्रोल के लिए हम लोग क्या करेंगे भी, मृदा के अंदर या सॉइल के अंदर बीएचसी यानी बेंजीन हेक्साक्लोराइड जो है वो डाल दिया जाता है, जिससे दीमक जो है वो नियंत्रित हो जाती है। तो ये था अभी अपना आज का लेक्चर।